नमस्कार। आप सबसे क्षमा चाहते हैं कि हम थोड़ा लेट हो गए आज, थोड़ा नहीं काफ़ी लेट हो गए। कुछ रीज़न्स की वजह से हमारे मैनेजरियल इश्यूज़ थे इस वजह से। लेकिन आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पर चर्चा कर रहे हैं। वो है कि कैसे किसी Atheist को कन्विंस किया जाए। और ये टॉपिक इसलिए हम ले रहे हैं क्योंकि प्रमुख रूप से जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है अपने Gita कोर्स में, जब भी लोगों को बहुत अच्छे से पता चल जाता है कि कैसे हम समझा जब वो समझ जाते हैं सनातन धर्म के बारे में, आत्मा के तत्व के बारे में, उनकी जिज्ञासा शांत होती है, तो सब लोगों की इच्छा होती है कि वो शेयर करें ये नॉलेज। लेकिन जो बहुत कॉमन एक्सपीरियंस रहा है वो ये रहा है कि अगर आ, हम ये शेयर करते हैं तो यूजुअली जो Atheist होते हैं वो उसको उतना अप्रोप्रिएटली रिसीव नहीं कर पाते उस नॉलेज को। तो ऐसे में उनको कैसे कन्विंस कर सकते हैं? और इन जनरल किसी भी Atheist के साथ कभी भी किसी को डील करना रहे, वो किसी भी टाइप का हो, तो बहुत इश्यूज़ आते हैं। तो हम आज के डिस्कशन में ये टॉपिक लेंगे कि कौन-कौन से डिस्कशंस में हमें इंडल्ज करना चाहिए, कैसे डिस्कशंस हमें अवॉइड करने चाहिए, कौन से Atheist होते हैं एक्चुअली जिनको कन्विंस किया जा सकता है, और फिर उनके टाइप्स के अकॉर्डिंग क्या आर्ग्यूमेंट्स उन्हें प्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम आ, जो atheism के बहुत क्लासिकल आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं, कैसे वो अटैक करते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, ये भी हम डिस्कस करेंगे। और फिर उनके काउंटर आर्ग्यूमेंट्स जो सनातन धर्म में काउंटर आर्ग्यूमेंट्स या काउंटर एक्सप्लेनेशन हम देखें, ये देख सकते हैं। तो हमारा जो डिस्कशन रहेगा वो बेस्ड है Bhagavad Gita tenth chapter thirty second verse. तो अगर आप देखें टेंथ चैप्टर का थर्टी सेकेंड वर्स ये है, सर्गाणाम आदिर अंतश्च मध्यम चैवाहम अर्जुन अध्यात्म विद्या विद्या नाम वादः प्रवदतामहम। तो बहुत इंटरेस्टिंग ये श्लोक है और इस श्लोक की आखिरी जो लाइन है, वाद, आखिरी लाइन या फिर आखिरी फ्रेज जो है, वादः प्रवदतामहम, कि जितने भी सारे डिस्कशंस होते हैं उनमें मैं वाद हूँ। तो यहाँ पर भगवत Gita में बताया गया है कि कैसे अलग-अलग टाइप्स के डिस्कशंस होते हैं और उन्हीं के अकॉर्डिंग एक्चुअली हम ये सिलेक्ट कर पाएँगे कि कौन से टाइप के डिस्कशन में एक्चुअली हम आ, कुछ कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। तो एक बार देखते हैं कितने टाइप के डिस्कशंस होते हैं। कृष्ण बोल रहे हैं यहाँ पर कि मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिस्कशंस में से मैं वाद हूँ। और कौन से टाइप के डिस्कशंस होते हैं ये हमें बताया गया है भगवत Gita के ऊपर कुछ कमेंट्रीज जो अवेलेबल हैं उसमें इसके बारे में डिस्कशन है। तो सबसे पहला टाइप का जब डिस्कशंस होते हैं तो उनमें एक टाइप होता है जिसको बोलते हैं प्रजल्प, एक होता है जिसको बोलते हैं जल्प, एक है वितंड और एक और चौथा है वाद। तो इन चार के बारे में हम डिस्कस करेंगे और फिर हम आगे बढ़ेंगे कि एक्चुअली किन टाइप के आर्ग्यूमेंट्स में आ, हम एक्चुअली कन्विंस भी कर सकते हैं किसी दूसरे को, क्योंकि हमेशा ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इवन तो हमारे पास मोस्ट कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट्स हो तो भी। तो जो सबसे पहले टाइप मैंने लिखा हुआ है वो ये है कि प्रजल्प। प्रजल्प वो टाइप के डिस्कशंस होते हैं जिसमें ना, जिसमें दोनों पार्टी, दो जो डिस्कस कर रहे हैं, उनका कोई ऑब्जेक्टिव ही नहीं है, <laughs> वो बस आ, कह सकते हैं टाइम पास कर रहे हैं। तो ऐसे डिस्कशन जिनमें कोई ऑब्जेक्टिव ही नहीं है तो ये प्रजल्प होता है, इसका कोई यूज़ होता नहीं है। जल्प वो होता है जिसमें जल्प और वितंड दोनों में दोनों अपोजिट पार्टी अगर वो डिबेट में इंटल्ज कर रही हैं तो दोनों अपने पॉइंट को प्रूव करने में इंटरेस्टेड हैं। उनका ऑब्जेक्टिव ही डिस्कशन में, डिबेट में यही है कि अपने पॉइंट को प्रूव करना। वो डिबेट कर रहे हैं पर डिबेट में ओपननेस नहीं है, डिस्कशन नहीं है। ऐसा नहीं है कि दोनों खुले दिमाग से हैं कि ठीक है आप अपने विचार प्रस्तुत कीजिए, हम अपने विचार प्रस्तुत करेंगे और जो भी विचार, जो भी लॉजिकली, जो भी साइंटिफिकली या जिस भी बेसिस पर डिस्कशन हो रहा है शास्त्रों के आधार पर, तो उसको एक्सेप्ट कर लेंगे हम। ऐसा नहीं होता। इन दोनों में जो इच्छा क्लियर होती है कि मुझे अपना पॉइंट प्रूव करना है और इसीलिए मैं डिबेट में एंटर कर रहा हूँ, चाहे मैं डिफीट भी हो जाऊँ, मैं दूसरे की बात नहीं मानने वाला। आप सबने इंग्लिश की एक बहुत पॉपुलर कहावत भी सुनी होगी कि a man convinced against his will is of the same opinion still. तो ये दोनों उसी टाइप के होते हैं। इनमें से जो जल्प होता है उसमें दोनों एक दूसरे से जीतने का प्रयास करते हैं लॉजिक्स, आर्ग्यूमेंट्स के बेसिस पर, और वितंड में चाहे वो व्यक्ति अपना पॉइंट प्रूव भी ना कर पा रहा हो, दूसरे व्यक्ति को हराने का प्रयास करता है। तो ये जो ऊपर के तीन डिस्कशन हैं, स्पेशली जल्प और वितंड, इन दोनों डिस्कशंस में कभी भी ये पॉसिबल ही नहीं हो सकता कि हम किसी के ओपिनियन चेंज कर सकें, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो सबसे पहले हमें किसी भी आर्ग्यूमेंट में अगर हम इंडल्ज हो रहे हैं तो सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए, उसके नेचर को ऑब्जर्व करना चाहिए कि क्या जिस व्यक्ति से हम इंडल्ज कर रहे हैं डिस्कशन में, डिबेट में, क्या वो सफिशिएंटली ओपन माइंडेड है भी। क्योंकि कई बार क्या होता है, जो सो कॉल्ड साइंटिफिक या रेशनल थिंकर्स भी होते हैं, वो भी आर्ग्यूमेंट में इंडल्ज हो रहे होते हैं, अपने पॉइंट्स को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, पर ज़्यादातर वो अपना ही पॉइंट प्रूव करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है आप उन्हें कन्विंस कर दें तो वो आपकी बातों को एक्सेप्ट कर लेंगे। और इसी के साथ मैं ये भी रिक्वेस्ट करूँगा, जिन्होंने हमें इंस्टाग्राम पे ज्वाइन किया हुआ है वो हमें आकर अगर यूट्यूब पर ज्वाइन करें तो शायद वहाँ पर थोड़ा बेटर उन्हें एक्सपीरियंस रहेगा, क्योंकि हम थोड़े प्रेजेंटेशन की भी हेल्प ले रहे हैं। एनीवेज, तो ये जो दो टाइप्स थे, वितंड और जल्प, इसमें फिर कुछ भी रिज़ल्ट नहीं होता, कुछ भी आउटकम नहीं हो सकता। तो ऐसे में कोई भी पॉइंट नहीं है आर्ग्यूमेंट का। हम टाइम वेस्ट कर सकते हैं, अपना मूड ख़राब कर सकते हैं, और आप में से हर किसी का ये एक्सपीरियंस रहा होगा ऐसे डिस्कशन में इंडल्ज करना, ऐसे डिबेट्स में इंडल्ज करना जहाँ पर दूसरा व्यक्ति कुछ सुनना ही नहीं चाहता। आप कुछ एक्सप्लेन भी कर रहे हैं, वो बस अपनी बात ही गाए जा रहा है और आ, वो प्रूफ्स माँगता है, प्रूफ्स दे दो, तब वो सुनना नहीं चाहता। तो ऐसे में यूजुअली कोई भी रिजल्ट नहीं होता, दोनों का एट बेस्ट टाइम वेस्ट होता है और दोनों का मूड ऑफ हो जाता है, और जो रहा सहा संबंध भी था ऐसे दूसरे व्यक्ति के साथ वो भी ख़राब हो जाता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है कि हमें कौन से डिबेट्स में इंडल्ज होना चाहिए। और इसी के साथ हम आते हैं फिर कौन से डिबेट्स में, कौन से डिस्कशंस में एक्चुअली हम कुछ मीनिंगफुल ऐड कर सकते हैं पॉइंट। और इसीलिए भगवत Gita में 10.32 में आ रहा है वादः प्रवदतामहम, कि जिस डिस्कशन में जो दोनों डिस्कस कर रहे हैं, जो दोनों डिबेट कर रहे हैं, वो ओपन माइंडेड हैं, वो सचमुच में ट्रुथ की खोज में हैं, वो सही जवाब जानना चाह रहे हैं। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो उसको वाद बोलते हैं। और कृष्ण बोल रहे हैं कि ये वाद टाइप का डिस्कशन वो मुझे रिप्रेजेंट करता है। और इन डिस्कशंस में एक्चुअली हम अपना मीनिंग, अपना कंट्रीब्यूशन ऐड कर सकते हैं, हम कन्विंस कर सकते हैं, चाहे दूसरा व्यक्ति एक एथीस्टिक माइंडसेट का हो, चाहे वो लिबरल वो सॉरी लेफ्टिस्ट माइंडसेट से प्रभावित हो या किसी और माइंडसेट से प्रभावित होकर एथीस्टिक माइंडसेट से कन्विंस्ड है, लेकिन अगर वो ओपन माइंडेड है और सचमुच में ट्रुथ की खोज में है तो ये किया जा सकता है। अगर वो नहीं है तो वहीं पर रुक सकते हैं हम। कितने भी हमारे साउंड आर्ग्यूमेंट्स हों, कितने भी साउंड लॉजिक्स हों, कुछ भी रिजल्ट नहीं देने वाला जब तक व्यक्ति ओपन माइंडेड नहीं है। तो सबसे पहले ये जज हमें कर लेना चाहिए Gita के आधार पर, और तभी वो डिस्कशन दोनों के लिए बेनिफिशियल भी रहेगा। अब आगे अगर हम इसमें चर्चा करें, जो प्रमुख रूप से हमारी सोसाइटी में कॉजेज़ रहे हैं Atheism के। दो बहुत प्रोमिनेंट हैं इसमें। एक है लेफ्टिज्म जो लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी होती है, कम्युनिस्टिक आइडियोलॉजी होती है कि धर्म की क्या ज़रूरत है, धर्म की वजह से ऊंच नीच होता है, भेदभाव होता है, हम सब ह्यूमंस हैं और मानवता ही सबसे बड़ा धर्म है। ये एक बहुत बड़ा कारण है, बहुत पॉपुलर कारण है। लेकिन इसी के साथ साथ हम दूसरा कारण चर्चा करेंगे जो कुछ ही देर में जो सबसे बड़ा कारण है, ग्राउंड लेवल पर आप देखें नास्तिकवाद का सबसे बड़ा कारण है, पर उसको कभी भी आप पॉपुलैरिटी गेन करते हुए नहीं देखेंगे। तो अगर हम लेफ्टिज्म के बारे में या लिबरलिज्म के बारे में चर्चा करें, ये कैसे प्रभावित करता है atheism को, एथियस्टिक माइंडसेट को, और हमें ध्यान देने की ये भी बात है कि atheism है क्या। अगर हम इसको डिफ़ाइन करें तो हम atheism को फ़िलहाल डिफ़ाइन कर रहे हैं Gita के अनुसार। Gita में सोलहवें अध्याय में आठवें श्लोक में ही आता है कि असत्यम अप्रतिष्ठम ते जगत आहुर अनीश्वरम अपरस्पर संभूतम किम अन्यत काम हेतुकम, कि जो राक्षसी आसुरिक प्रभावी मानसिकता के लोग होते हैं वो क्या बोलते हैं कि ये दुनिया असत्य है, मतलब ये सत्य नहीं है, ये एग्जिस्ट ही नहीं करती। असत्यम अप्रतिष्ठम, इसका कोई बुनियाद नहीं है। अनीश्वरम, कोई ईश्वर नहीं है जिसने इसको बनाया है, जो इसके पीछे है, जिसको मेंटेन कर रहा है या जो इसको डिस्ट्रॉय करेगा, कोई भी ईश्वर इन्वॉल्व नहीं है। और अपरस्पर संभूतम, बस मटेरियल इंट्रैक्शन से ये सब हो जाता है और बस लाइफ का गोल क्या है, पर्पस क्या है, इन सब चीज़ों का पर्पस है एंजॉयमेंट करना। किम अन्यत काम हेतुकम, एंजॉय करो बस, खाओ पियो जियो, इस तरीके से। तो ये है atheism, जिसमें आत्मा, परमात्मा और इस जगत की भी रियलिटी को डिनाई कर दिया जाता है। और जब ये तीनों या इनमें से एक भी डिनाई कर दिया जाता है, उसका बहुत सॉलिड इम्पैक्ट होता है, जो कि हमें दिखता है Gita के अगले ही वर्ष में, नाइन्थ श्लोक सोलहवें अध्याय का। तो उसमें ये बताया गया है, एताम दृष्टिम अवष्टभ्य नष्ट आत्मानो अल्पबुद्धय, कि ऐसी मानसिकता जब किसी व्यक्ति में हो जाती है तो उसके साथ क्या होता है, एताम दृष्टिम अवष्टभ्य, ऐसी मानसिकता में घुस के व्यक्ति नष्ट आत्मानो, वो आत्मा का में विश्वास ही नहीं करता, अल्पबुद्ध है, उसकी बुद्धि कम है, प्रभवंती उग्र कर्मणो, और वो स्टार्ट करेगा ऐसे कार्य जो उग्र नेचर के होंगे, क्षय आए, और उन कार्यों का रिजल्ट क्या होगा, वो डिस्ट्रक्शन कॉज करेंगे, जगतो अहिता, जगत का अहित करेंगे। तो इनमें से कोई भी एक भी फैक्टर रहता है कि हम इस जगत की रियलिटी, आत्मा की रियलिटी, परमात्मा की रियलिटी अगर डिनाई करते हैं, उसके बहुत सॉलिड इम्पैक्ट्स होते हैं। अब देखते हैं कैसे जो हमारा फर्स्ट फैक्टर जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, पहले हम फैक्टर्स डिस्कस करेंगे और फिर इनके काउंटर्स डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट फैक्टर अगर हम देखें जो सबसे पॉपुलर रहता है यूट्यूब पर, जब भी सनातन धर्म के बारे में हम चर्चा करते हैं, किसी भी धर्म के बारे में, जो सबसे ज़्यादा अपोज करते हैं, बहुत स्ट्रांगली अपोज करते हैं, आ, वो है लेफ्टिज्म। और आप देखेंगे ये बहुत पॉपुलर तरीके से ये धर्म को अपोज करता है। यूजुअली उसमें कहीं ना कहीं कुछ खोट ढूंढ कर और बहुत अपने आप को बहुत बड़ी मानसिकता वाला दिखाते हुए, बहुत ब्रॉड माइंडसेट वाला दिखाते हुए रिलीजन में फॉल्ट फाइंडिंग करते हैं। जैसे आपने अभी देखा था कि 10 से 12 सितंबर को जो ये कॉन्फ्रेंस हुई थी डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व, इसमें भी एक बहुत क्लासिकल तरीका था कि नाम हिंदुत्व का रखा, फिर हिंदुज़्म के कॉन्सेप्ट्स भी डिस्कस किए, डिस्कस ही नहीं किए, क्रिटिसाइज़ किए। फिर एक नेगेटिव एजेंडा तो था ही ऑफ कोर्स रिलीजन को लेकर, लेकिन क्या उसमें एजेंडा क्या क्या इश्यूज उठाए, वही वही क्लासिकल इश्यूज इनके, जैसे कि I think ये भी हमारे कमेंट्स में आशा आशा भी बोल रहे हैं, जैसे आपको अभी दिख रहा होगा कि अनटचेबिलिटी अनटचेबिलिटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछेंगे और ऊंच नीच के बारे में बात इश्यूज उठाएंगे कि कैसे रिलीजन की वजह से डिस्क्रिमिनेशन होता है, फिर कास्ट के ऊपर क्वेश्चन उठाएंगे, ऑल्दो ये खुद उसके बारे में रिसर्च नहीं किए होते ढंग से। फिर फेमिनिज्म, तो अलग अलग तरीके से ये आ, ये दिखाएंगे कि कैसे प्रैक्टिकल लेवल पे इवन अगर आप इंसानियत को एक्सेप्ट कर लें वो बेटर है शांति के लिए। अगर आप धर्म को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ये डिवाइड कर रहे हैं लोगों को, ये लोगों में कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा कर रहे हैं, ऊंच नीच का भाव पैदा कर रहे हैं, लोगों में अस एंड देम की फीलिंग आ रही है, और ये बहुत हाई फिलोसफिकल लेवल के डिस्कशंस में भी लोग इसको करते हैं। तो इस तरीके से ये भेद, ये इस तरीके से स्ट्राइक करता है। और कम्युनिज्म की इनहेरेंट जो फिलॉसफी है उसमें Atheism नहीं था, लेकिन जो पॉलिटिकल रूप से इसका एप्लीकेशन किया गया लेनिन वगैरह के समय से, मार्क्स और फिर बाद में माओ, तो इन सब लोगों ने ये समझ लिया था कि प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन के लिए Atheism का होना ज़रूरी है अगर आपको कम्युनिज्म इंप्लीमेंट करना है। क्यों? क्योंकि कम्युनिज्म के लिए आपको चाहिए रेबेलियन, और रेबेलियन रेबेलियस माइंडसेट तभी आएगा लोगों में जब लोग सेटिस्फाइड ना हो, लोग रेबेलियन के लिए रेडी रहें और सब कुछ अपने कर्मों का फल के रूप में ना एक्सेप्ट करें। तो कई सारे रीजंस की वजह से ये रिलीजन को अपोज करते हैं। इसी वजह से आप देखेंगे जहाँ पर भी ये माइंडसेट डोमिनेट करता है, पॉलिटिकली स्पेशली अगर डोमिनेट कर जाता है, तो ये लॉज ही इशू कर दिए जाते हैं कि कोई भी रिलीजन नहीं रहेगा। तो ये इनका इश्यूज रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें, और रशियन मिग 29 वो भी शेयर कर रहे हैं कि वो डाइवर्ट करने के लिए था अफ़गानिस्तान वाली चीज़। हाँ वो रहता है, लेकिन इन जनरल भी इनके अटैक्स ऐसे ही रहते हैं। फिर इनके अटैक्स और यही फेमिनिज्म को लेकर, और उसमें आप देखें फेमिनिज्म में क्या नारे लगाए जाते हैं, यूजुअली ये बहुत क्लोजली लिंक कर देते हैं हिंदुज़्म को कि ये एंटी फेमिनिस्टिक है।
तो बहुत सारे समझदार तरीके से ये मार्ज मतलब सेग, सेगमेंट्स में तोड़ देते हैं और फिर उन सेगमेंट्स को अपोज करवा देते हैं धर्म के। फिर अगर दूसरा सबसे बड़ा कॉज, इनफैक्ट ये सबसे वाइड स्प्रेड कॉज है लोगों के एथियस्टिक माइंडसेट में रहने का और लोगों को मेटरलिस्टिक रहने के लिए, धर्म के प्रति ना आने के लिए, और सबसे छुपा हुआ ये रीज़न है। कोई भी व्यक्ति, आप पूरे इंटरनेट पर देख लीजिए, बुक्स में पढ़ लीजिए, कभी भी ये रीज़न आपको आगे दिखेगा नहीं कि इसकी वजह से लोग धर्म को अपना नहीं पा रहे, लोग atheism के प्रति आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन ये सबसे बड़ा रीज़न है। लेफ्टिज्म, लेफ्ट की जो आइडियोलॉजी है वो सबसे पॉपुलर रीज़न है, पर इसका इम्पैक्ट इम्पैक्ट है इसका भी। लेकिन जो कैपिटलिज्म है वो बहुत वाइड इम्पैक्टिंग कॉज है और वो कभी भी सामने नहीं दिखता है इसका कॉज। क्यों ये कॉज है atheism का? इस वजह से क्योंकि कैपिटलिज्म का जो इफ़ेक्ट होता है किसी भी सोसाइटी में, सबसे पहले ये मैं इसमें ये भी स्टेट करना चाहूँगा कि कैपिटलिस्ट को क्रिटिसाइज़ करने का ये मतलब नहीं है हम कम्युनिस्टिक हैं। जो सनातन धर्म का जो आइडियोलॉजी है कि हमें दिन अपना सोसाइटी कैसे ऑर्गेनाइज करनी चाहिए, इकोनॉमिक्स कैसे ऑर्गेनाइज करनी चाहिए, वो कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म दोनों के परे हैं। उस पर किसी और दिन हम डिस्कशन कर सकते हैं। पर कैपिटलिज्म में अपने आप में उसमें कोई धर्म की इतनी बड़ी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इनफैक्ट जिस तरीके से कैपिटलिज्म में अप्लाई किया जाता है, तो यूजुअली कैपिटलिज्म में अप्लाई किया जाता है डेमोक्रेटिक सिचुएशंस में। अब डेमोक्रेसी का मतलब मतलब ही होता है free thinking, free speech, free media, इन सब चीज़ों का। अब जब कैपिटलिज्म एंटर करता है उसमें, तो लोगों के जो बड़े बड़े जायंट्स होते हैं उनके पास बहुत सारी पावर्स होती हैं, और उन पावर्स से वो क्या करते हैं, सबसे पहले उनका सोल ऑब्जेक्टिव है कि अपना प्रॉफिट इंक्रीज़ करना, वो राइट अवे। अब अपना प्रॉफिट इंक्रीज़ करने के लिए वो पूरे, कई बार पूरे नेशंस को, पूरी स्टेट्स को उस तरीके से मोनोपलाइज करने लगते हैं, मैनिपुलेट करने लगते हैं। और जहाँ पर भी डेमोक्रेसी प्लस कैपिटलिज्म होता है, वहाँ पर आपको पता भी नहीं चलेगा कि कितने बड़े प्रभाव से दो चीज़ों पर ही इम्पैक्ट डालता है कैपिटलिज्म। एक कि लोगों के माइंडसेट में ही आ जाता है कि हमें बहुत हार्डवर्क करना है, बहुत पैसा कमाना है, यही सक्सेस है लाइफ की। ओवरऑल नेशनल पॉलिसीज़ में भी यही रिफ्लेक्ट होगा कि देश का विकास कैसे होगा जब और ज़्यादा हम धन कमाएंगे। सारे नेता, सारे जो एजेंडा होंगे वो यही होगा इकोनॉमिक डेवलपमेंट को लेकर। और सारे ओवरऑल हम देखें सारी कंट्रीज़ का आजकल यही एजेंडा है कि पैसा इक्वल्स टू सक्सेस, और कोई पैरामीटर ही नहीं है सक्सेस का, सोसाइटी के लेवल पे हो या इंडिविजुअल के लेवल पे हो। एक तो पैसा, और दूसरा क्योंकि पैसे के प्रति एंजॉय डिज़ायर दिलवाना है आपको कि आप जॉब करो और पैसा प्राप्त करो और एंजॉय करो, तो सेकंड ये रहता है कि एंजॉयमेंट के लिए, एंजॉयमेंट के लिए डिज़ायर बढ़ाना।
यूजुअली बहुत लस्ट बढ़ा देना लोगों की कि वो कंज्यूमरिज्म बढ़ाएं, और दूसरा एन्जॉयमेंट, एक लग्जरी का लाइफस्टाइल लें। सिंपल लिविंग कभी भी एनकरेज नहीं की जाएगी। और इन दो चीज़ों का एक इनडायरेक्ट रूप से बहुत डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है रिलीजन पर। इनडायरेक्ट इस वजह से कभी भी ऐड नहीं दिखेगा आपको कि Gita मत पढ़ो, आप अपना समय Gita पढ़ने में देंगे तो बुरा है, Gita बुरी है, भगवान नहीं है इस सोसाइटी में, ऐसा कोई प्रोपेगेंडा नहीं दिखेगा आपको कैपिटलिज्म में। लेकिन जहाँ पर भी कैपिटलिज्म एक्टिव होगा आप ये देखेंगे, लोगों को आप पूछेंगे कि आप Gita पढ़ना चाहेंगे, सब लोग बोलेंगे टाइम कहाँ है कि इसके पास, इतना काम है, इतना जॉब है, इतना पैसा कमाना है, सेटल होना है लाइफ में, इतना डिफ़िकल्ट है। तो सब लोगों के पास टाइम की कमी दिखेगी और सब लोगों के अंदर इतनी सारी इच्छाएं दिखेंगी इस लाइफ में और कंफर्ट्स प्राप्त करने के लिए और लग्जरी प्राप्त करने के लिए। वो लोग घंटों घंटों बिता दे रहे होंगे ऐसे जॉब में जहाँ से उनकी इच्छा है कि वो और हायर स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ पे जाएं, पर वो एक मिनट भी नहीं निकाल पाएंगे Gita के लिए। तो इतना हैवीली डिस्ट्रैक्ट कर देता है कैपिटलिस्टिक जो कल्चर होता है, वेस्टर्न कल्चर, ये इसी का प्रोडक्ट है कैपिटलिज्म का, कि खूब एंजॉय करो, यूज़ एंड थ्रो कल्चर। और इसी में ही अब आपको एंजॉय करना है लग्जरी, तो बिना जो सेंशुअल फीलिंग्स हैं कि अपोजिट ये फ्री मिक्सिंग या फिर सेक्सुअल जो पूरा ऑब्सीनिटी होती है उसको बहुत बढ़ावा मिलता है। हर तरीके से एन्जॉयमेंट को बढ़ावा दिया जाता है, जिस तरीके से लोग भागें पैसे के पीछे, और पैसे के पीछे भागेंगे तो कहाँ पर मिलेगा पैसा? वो इंडस्ट्रीज़ में मिलेगा। उनको उनको बहुत चीप लेबर मिल जाएगी, क्योंकि सब लोगों को पैसा चाहिए, पैसा वो देंगे, एक परसेंटेज पैसा देंगे और ज़्यादातर परसेंटेज पैसा जो उनकी मेहनत से मिला है वो खुद रख लेंगे। तो क्या होता है, लग रहा है पैसा मिल रहा है, पैसा बढ़ रहा है कैपिटलिज्म की वजह से, पर ये जो रिच और पुअर डिवाइड है वो बढ़ता जाता है। और यही प्रॉब्लम है। जो फर्स्ट प्रॉब्लम है वो बहुत हाईलाइटेड प्रॉब्लम है धर्म को लेकर, और वो ओपनली अपोज करते हैं रिलीजन को। पर जो सेकेंड प्रॉब्लम है वो काफ़ी लोग देख भी नहीं पाते कि ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। इसीलिए आप देखेंगे भारत में आज के समय में भी कोई भी व्यक्ति, मेरा तो बहुत कॉमन एक्सपीरियंस है हमारे टीम में GitaQuest में, हम जितने भी ट्वेंटी थाउजेंड प्लस हमने कोर्सेज में रजिस्टर कर दिए नए लोगों को, और ये सबसे कॉमन इनफैक्ट हमारा यही एक्सपीरियंस रहा है कि कोई भी नवयुवक यूथ अगर स्टार्ट करता है, मेडिटेशन स्टार्ट करता है, Gita पढ़ना स्टार्ट करता है, सारे लोग, चाहे वो उसकी एज के हों, उसके बड़े लोग हों, उसके रिलेटिव्स हों, इवन उसके पेरेंट्स हों, सब लोगों का सबसे कॉमन आंसर ये आता है कि पहले अपना कैरियर बनाओ, पहले उसको सेटल करो, अगर ये करोगे आप बाबा बन जाओगे। और ये सब चीज़ें बुढ़ापे की होती हैं, ये सब बाद में ध्यान देना है।
सबसे कॉमन है ये। और इनफैक्ट सबसे बड़ा अपोजिशन लेफ्ट आइडियोलॉजी से नहीं आता। ग्राउंड लेवल पे आप देखें, जो लोग प्रैक्टिस करना भी चाहते हैं उनको सबसे बड़ा चैलेंज आता है इस कैपिटलिस्टिक माइंडसेट की वजह से कि बस पैसा ही कमाना हमारे जीवन का गोल है। और चलो ठीक है, पैसा कमाने में Gita कहाँ रोक रही है, पर घंटों घंटों अपने मोबाइल पे वेस्ट कर देना सबको नॉर्मल लगेगा। कोई घर में बैठ के दो घंटा तीन घंटा मूवी देखे सबको नॉर्मल लगेगा, पर उसी घर में अगर कोई व्यक्ति Gita पढ़ने लगेगा वो एबनॉर्मल लगने लगेगा। क्योंकि एन्जॉयमेंट और हार्डवर्क इन दो पर ही फोकस करता है कैपिटलिज्म। एन्जॉयमेंट से लोगों के अंदर डिज़ायर बनी रहती है और हार्डवर्क करने की, और हार्डवर्क करके वो एन्जॉय कर कर पाते हैं जिससे और हार्डवर्क कर पाएँ। तो ये ये साइकिल है, ये दो मोटिवेटिंग फैक्टर्स हैं जिनके द्वारा कैपिटलिज्म जीवित रह पाता है। और बहुत ग्राउंड लेवल पर आप देखें, आप सबके घरों घरों में ये घुसा हुआ है, सब लोगों के रिलेटिव्स फ्रेंड्स के माइंडसेट में ये घुसा हुआ है कि पैसा पैसा पैसा। और आप ये देखेंगे, अगर लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी प्रॉपर तरीके से हम समझें, एटलीस्ट उसमें कम कैपिटलिज्म का ये जो खोट है इसको बहुत अच्छे से हाईलाइट करते हैं। पर दुख की बात क्या है कि जो भारत के लेफ्टिस्ट हैं वो कभी भी कम्युनि कैपिटलिज्म की इतनी आलोचना नहीं करते, जो कि प्रमुख गोल था कम्युनिज्म का। ये आलोचना ज़्यादा धर्म की करते हैं, इसीलिए पूरा ही यूजलेस हो जाता है इनका आइडियोलॉजी। वैसे तो आइडियोलॉजी एटलीस्ट कैपिटलिज्म को अपोज करने के लिए किस हद तक यूज़फुल थी, पर आज के समय में तो प्रैक्टिकली यूजलेस है। तो कैपिटलिज्म में एक बहुत बड़ा अड़चन है। दू तीसरा अड़चन अगर हम देखें, साइंटिज्म। साइंटिज्म ये टर्म शायद जो हमारी ऑनलाइन ऑडियंस है वो उतनी फेमिलियर नहीं होगी इससे। ये टर्म स्पेशली हमारे जो एजुकेटेड यूथ हैं, जो आ, अच्छे कॉलेजेस में जाते हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, उनको थोड़ा समझ में आएगी। स्पेशली अगर कोई साइंस की डिग्री से, साइंस की फील्ड से आगे बढ़ रहा है, उनको बहुत कॉमन ये एक्सपीरियंस होगा कि पूरा माइंडसेट जो रहता है एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में वो ये रहता है कि माइथोलॉजीज़ का कोई भी बेसिस नहीं है, रामायण का कोई भी बेसिस नहीं है, ये सब पुराने ज़माने की बातें हैं, इनका कोई प्रूफ नहीं है, आत्मा का कोई प्रूफ नहीं है, ये इरेशनल बातें हैं, इनका कोई लॉजिक नहीं है, प्रूफ लॉजिक एविडेंस, यही सब चीज़ें। और दो तीन बहुत पॉपुलर थ्योरीज़ हैं जिनके बारे में हम कभी और डिटेल में बात करेंगे, पर जिनकी वजह से बहुत डीपर इम्पैक्ट पड़ा है ओवरऑल एज अ सिविलाइजेशन, अगर पूरे वर्ल्ड सिविलाइजेशन की हम बात करें उन पर। एक है उनमें से थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन जो डार्विन ने दी थी, चार्ल्स डार्विन ने। फिर उसको फिर न्यू एवोल्यूशन और कई कई तरीके से उसको मॉडिफाई किया जाता है। फिर इसमें और भी हम देखें और किस चीज़ का बहुत डीप डीपर इम्पैक्ट रहा है साइंस में।
आई थिंक इससे ज़्यादा डीपर इम्पैक्ट किसी का नहीं रहा एवोल्यूशन की थ्योरी। और फिर क्रिएशन को एक्सप्लेन करने के लिए बिग बैंग को अगर हम देखें तो दोनों पर किसी और दिन हम डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं। पर एक तो वर्ल्ड कहाँ से आई और फिर लाइफ को लेकर हम लाइफ की ओरिजिन कैसे होती है, दोनों को लेकर जब मटेरियल बेसिस पर ही एक्सप्लेनेशन दे दिया जाता है, उसी में कंप्लीट कर दिया जाता है, एक बहुत बड़ा बेसिस बन जाती है लोगों को ये समझाने के लिए कि जो भी बुक्स में लिखा हुआ है वो सब प्रूफ के बेसिस पे, एविडेंस के बेसिस पर, और जो भी हमारी Gita, भागवत, रामायण में लिखा हुआ है वो सब किताबों की बातें हैं, उनका कोई रैशनल नहीं है। और जबकि क्वाइट कॉन्ट्ररी बहुत सारे एविडेंसेस हैं, शायद अगर टाइम बचे आज भी हम उसको थोड़ा डिस्कस कर सकते हैं। इसलिए आपको दिखेंगे कई सारे तरीके से, मैं इस पर्टिकुलर चैनल पर या इस पर्टिकुलर व्यक्ति पे कमेंट नहीं करना चाह रहा, लेकिन आप ऐसे बहुत पॉपुलर तरीके से देख सकते हैं कि जो माइंडसेट होता है ना साइंटिज्म का, उसमें क्या अटैक किया जाता है, सीधे ऐसे टॉपिक्स को अटैक करेंगे जिनको समझना बहुत डिफ़िकल्ट है एक साइंटिफिक दृष्टि से। और ज़रूरी नहीं है सब कुछ साइंटिफिक चीज़ें हों, हमें रसगुल्ला पसंद है, किसी को रसमलाई पसंद है, उसमें कोई साइंस इन्वॉल्व नहीं करता है, लेकिन ज़रूर अटैक करेंगे साइंस को यूज़ करके धर्म पर, क्योंकि लोगों को साइंस का बहुत फेथ हो गया है, उसको अब बहुत अप्रिशिएशन है एजुकेटेड को, और उसको यूज़ करेंगे ऐसे टॉपिक्स को डिस्कस करने के लिए जो साइंस के थोड़ा बियॉन्ड है या फिर डिफरेंट साइंस एम्प्लॉय करते हैं। और इसलिए बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाएंगे ऐसी चीज़ों के कि काउ यूरिन को क्यों इंपॉर्टेंस दी जा रही है। आप देखिए इस टाइप के कार्टून्स बहुत दिखेंगे कि काउ यूरिन को बोला जा रहा है it cures everything except stupidity, ऐसे कर करके बहुत भद्दे भद्दे कार्टून्स जिसमें बिल्कुल साफ तौर पर आप गाय की मजाक उड़ा रहे हो। तो गाय किस धर्म में, किस धर्म में गाय, गाय को पवित्र माना जाता है? एक ही धर्म है इस दुनिया में जिसमें गाय को पवित्र माना जा रहा है, उसी का मजाक उड़ा रहे हैं आप। और आप देखेंगे कभी भी कुछ भी सपोर्ट मिल जाए आ, किसी भी फॉर्म में कि जो गाय के प्रोडक्ट्स हैं या फिर आ, कई सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, उनमें से गोबर और गोमूत्र, उन प्रोडक्ट्स को लेकर अगर थोड़ा सा भी कुछ मूवमेंट मिल जाए, कुछ सपोर्ट दे दिया जाए, तो इतना बड़ा इशू क्रिएट हो जाता है, पूरा न्यूज़ हेडलाइंस में आ जाता है। और ऐसे व्यंग, ऐसे इतने सार्केज्म से वो हेडलाइंस डाली जाती हैं, India's government is pouring money into dung. <laughs> कितना एकदम सार्केज्म छिपा हुआ है इन सब बातों में। तो ये साइंटिज्म होता है। आपको लगेगा कि आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, इसको डिफेंड नहीं कर पाएंगे, एक नॉर्मल व्यक्ति इसको साइंटिफिक दृष्टि से डिफेंड नहीं कर पाएगा, पर जिनको साइंस थोड़ी भी आती है वो Atheism को प्रमोट करने के लिए साइंस को यूज़ करेंगे और ऐसे कॉन्सेप्ट्स को ज़रूर अटैक करेंगे। इसलिए आप देखेंगे डिबेट्स में यूजुअली जब भी धर्म की चर्चा की जा रही होगी, सनातन धर्म इत्यादि की, तो डिबेट्स में यूजुअली यही सब चीज़ें उठाई जाएंगी सबसे पहले कि भाई आपके धर्म में ये दिया हुआ है कि सतयुग में इतने लम, इतना लंबी एज होती थी, क्या प्रूफ है इसका?
इतने लंबे लोग होते थे, क्या प्रूफ है इसका? समुद्र मंथन हुआ, उसका क्या प्रूफ है? सुमेरु पर्वत किधर है, मंदर पर्वत किधर है, दानव किधर हैं, ये किधर है, वो किधर है? सारी ऐसी चीज़ों को जिनको अभी हम समझ नहीं पा रहे हैं या समझा नहीं भी है, उनको राइट अवे क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि ऑर्डिनरी व्यक्ति को उसका एक्सप्लेनेशन नहीं पता, तो राइट अवे उसकी मजाक उड़ जाती है भरी सभा में कि भाई क्या एक्सप्लेनेशन है, गोमूत्र कैसे साइंटिफिकली एक्सप्लेन करो। अब आप एक डिफरेंट साइंस को तो नहीं समझा सकते हाथ के हाथ कि जिसने आज तक मैथ्स पढ़ी नहीं है वो बोले कि बताओ इंटीग्रेशन कैसे ग्राउंड रियलिटी में यूज़ हो जाएगा, ये बस ऐसे ऐसे करके आप कहाँ इसका यूज़ होगा, कोई हाथ के हाथ तो नहीं समझा सकते, और ख़ुद भी समझे हुए नहीं होते लोग कई सारे कॉन्सेप्ट्स को लेके। तो ऐसी चीज़ों को ज़रूर अटैक करेंगे, तो ये आपको देखने को मिलेगा साइंटिस्ट के द्वारा। एक और जो सोर्स होता है atheism का, वो बहुत पॉपुलर क्रिश्चियनिटी। क्रिश्चियनिटी के बहुत सारे अलग-अलग ब्रांचेस हैं, लेकिन एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम जो उस क्रिश्चियनिटी में है, जो एथियस्टिक है अपने आप में, वो ये है कि ये आत्मा की प्रेजेंस, कॉन्शियसनेस को अप्रिशिएट नहीं करते ह्यूमंस के अलावा। और ये एक बहुत बड़, बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरा कॉन्शियस, और यही प्रॉब्लम में ये भी बात है कि कॉन्शियसनेस को साइंटिफिकली अप्रिशि-, डिस्कस नहीं कर पाते, क्योंकि साइंटिफिकली एक्सेप्ट नहीं किया इन्होंने। दूसरी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये कर्म की जो थ्योरी है उसको नहीं समझते हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, Reincarnation एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो जब भी कभी थीज्म वर्सेस atheism होता है तो यूजुअली वेस्ट में atheism को काउंटर करने के लिए जो थीस्ट होते हैं, जो क्रिश्चियन थियोलॉजिस्ट होते हैं, उनकी खुद की थियोलॉजी कई बार इतनी वीक होती है, उनके खुद के अंडरस्टैंडिंग थीज्म की इतनी वीक होती है कि एक्चुअली वो प्रॉपरली डिफेंड भी नहीं कर पाते। आप सबको ये मैं शेयर करना चाहूँगा कि जैसे हमारी टेक्स्ट बुक्स हैं, टेक्स्ट बुक्स में दूर दूर तक आपको ये नहीं दिखेगा कि कहीं पर दूर हिंट भी दिया जा रहा है कि हो सकता है एक हायर पावर हो, कोई भगवान एग्जिस्ट कर रहे हो जिनकी वजह से हम एग्जिस्ट कर रहे हैं, ये वर्ल्ड एग्जिस्ट कर रही है, हो सकता है बिग बैंग के पीछे भगवान हो, कहीं पे एक भी हिंट नहीं मिलता। उसके पीछे बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि जो वेस्टर्न, जो हमारी एजुकेशन है वो वेस्टर्न एजुकेशन पे के बेसिस पे है, ये राइट अवे हमें पता है। और वेस्टर्न एजुकेशन में वेस्टर्न डोमिनेंस है अभी एथियस्टिक साइंटिफिक कल्चर का, और जब भी उसको डिफेंड करने के लिए लोग आते हैं तो वो क्रिश्चियन थियोलॉजिस्ट यूजुअली आते हैं। तो वो लोग जो भी प्रपोज करते हैं उसमें वो लोग खुद फंस जाते हैं। जैसे इन लोगों ने अपने बुक्स को एक्सप्लेन, बुक्स में ये डलवाने के लिए कि गॉड को भी इंक्लूड किया जाए, सिर्फ ये ना बताया जाए कि बिग बैंग से क्रिएशन हो गया, Darwin theory, theory of evolution को ना डालें, गॉड को भी इंक्लूड करें। इंटेलिजेंट डिज़ाइन करके इन्होंने एक थ्योरी इंट्रोड्यूस की थी कि इसमें आप ये दिखाओ कि कैसे भगवान के प्रेजेंस से भी ये सब चीज़ें हो सकती हैं। साइंस एज it is रखिए आप, पर इसका सोर्स भगवान को क्रेडिट दीजिए। लेकिन जब डीपर में जब डिस्कशंस होने लगते हैं तो उसमें कभी भी ये अपने आप को प्रॉपरली डिफेंड नहीं कर पाते, बहुत वीक पड़ जाते हैं। और इस वजह से केस भी कर देते हैं ये लोग आ, अपने अपने स्टेट कोर्ट्स में, वेस्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, तो यूजुअली हार जाते हैं। एक तो उनका डोमिनेंस भी है, मोनोपोली भी बन गई है एक तरीके से, और दूसरा ये खुद भी कई बार वीक हो जाते हैं। इंटेलिजेंट डिज़ाइन में कई बार प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। वो लोग बोलते हैं कि देखो सब चीज़ों को कितना इंटरेस्टिंग तरीके से बनाया है, आँख कितनी आ, कितनी ज़बरदस्त है, कितनी साइंटिफिक है, कितनी बड़ी मशीन है, कितनी डीप मशीन है, क्या लॉज, क्या साइंस है इसके पीछे, तो ज़रूर इसके पीछे कोई ना कोई क्रिएटर होगा, ये आर्ग्यूमेंट रहता है। अब इसमें जो Atheist होते हैं वो क्या बोलने लगते हैं, तो हर चीज़ के पीछे भगवान है तुम्हारा, क्या ठीक है, तो फिर आँख भगवान ने बनाई क्या, हाँ ठीक है, तो आँख में ब्लाइंड स्पॉट क्यों दे दिया? <coughs> तो अगर भगवान ने सब कुछ बनाया तो भगवान को परफेक्ट बनाना चाहिए था, इम्परफेक्टनेस क्यों बनाई हुई है भगवान ने? हम लोग बूढ़े क्यों हो जाते हैं, इस दुनिया में ईविल क्यों है? अब इस चीज़ को लॉ ऑफ कर्मा एक्सेप्ट किए बिना आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। और यहाँ पर क्रिश्चियनिटी, क्रिश्चियन थियोलॉजिशियंस ये सब फंस जाते हैं, क्रिश्चियन थीस्ट, क्षमा कीजिएगा। और इस वजह से जो रिजल्ट रहता है वो क्वाइट ऑफन ये रहता है कि क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी अपने आप में एक सोर्स बन जाती है <clears throat> atheism को सपोर्ट करने का, क्योंकि अच्छे से उसको डिफेंड नहीं कर पाते। उनका माइंडसेट खुद बहुत क्लोज है कि इनका reincarnation, लॉ ऑफ कर्मा <coughs> इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो कई सारी चीज़ों को डिफेंड नहीं कर पाते, इस वजह से ये भी। <coughs> और भारत में रिसेंटली एक बहुत बड़ा ट्रेंड आया है नियो बुद्धिस्ट का। नियो बुद्धिस्ट बोले तो आपने शायद ये इस टाइप के कई चैनल्स भी देखे होंगे यूट्यूब इत्यादि पर, जिसमें <clears throat> जिसमें बुद्धिज्म को प्रमोट करने के नाम पर आप देखेंगे चैनल्स तो आपको राइट अवे समझ में आ जाएगा। बुद्धिज़्म को प्रमो बुद्धिज़्म को सहारा लेकर कि हम रिलीजियस भी हैं, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन, अप्रिशिएट करना पड़ेगा किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं, बहुत बुद्धिमानी का कार्य है। रिलीजन के नाम पे बुद्धिज़्म ले लिया, अटैक के नाम पे रैशनैलिटी और वेस्टर्न साइंस ले ली, और गोल सिर्फ एक है, सनातन धर्म की खिल्ली उड़ाना, सनातन धर्म की मजाक उड़ाना, सनातन धर्म के खिलाफ भड़काना लोगों को। आप देखेंगे ऐसे पूरे चैनल्स में, ऐसे पूरे वर्क्स में, पूरे नियो बुद्धिस्ट जो होते हैं उनका होल सोल यही एजेंडा रहता है कि कैसे सनातन धर्म के अगेंस्ट लोगों को भड़काया जाए और स्पेशली इनका कुछ टारगेट ऑडियंस रहती है, उनको भड़काया जाए कि कैसे इन लोगों ने एक्सप्लॉइट किया, हमें बेवकूफ़ बना दिया, हमारी आ, ये बस पूजा पाठ में लगाए रखते हैं, जॉब नहीं मिलने देते, ये सब कर करके। तो <laughs> पता नहीं ऑब्जेक्टिव क्या है इनका। बुद्धिज़्म का ये ऑब्जेक्टिव तो नहीं था उनका, तो आशा ही परमम दुखम था, जो भी है। बुद्धिज़्म के बारे में कभी वीडियो नहीं बनाएंगे, उसके आइडियल्स को प्रमोट करते हुए कभी वीडियोस नहीं बनाएंगे। Heavily negative, heavily negative, heavily critical. और क्रिटिकल तो छोटा शब्द है, हर चीज़ में फॉल्ट फाइंडिंग करना सनातन धर्म में, ये बहुत बड़े और बहुत विषैले रूप से <laughs> atheism को प्रमोट करने वाले ग्रुप के रूप में सामने आ रहे हैं न्यू बुद्धिस्ट। ये कुछ कैटेगरीज मैंने आइडेंटिफाई की थी जो अभी करंट हमारी भारत की सोसाइटी में बहुत एक्टिव हैं। लेफ्टिस्ट ये बहुत पॉपुलर है यूट्यूब पर, इनका इम्पैक्ट उतना ज़्यादा नहीं होता, होता है सिग्निफिकेंट होता है, बहुत ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट होता है कैपिटलिज्म का, वो दिखता नहीं है, उसको कोई भी हाईलाइट नहीं करता कि कैसे ये धर्म को अपोज कर रहे हैं, बहुत बड़ा इम्पैक्ट। फिर एजुकेशनल और अगर हम टारगेट ऑडियंस देखें, लिबरल्स की टारगेट ऑडियंस होती है कि भाई हिंदूज़ को सेगमेंट कर दो, अगर कोई कास्ट के बेसिस पर लोअर कास्ट मानता है अपने आप को तो उसको भड़का दो, विमेन को अलग कर दो, यूथ को अलग कर दो, उनको इंस्पायर करो रेवोल्यूशन के लिए, ये ऑडियंस रहती है। इनके टूल्स रहते हैं कि इक्वालिटी, नॉन डिवीजन, ह्यूमैनिटी, ये सब रहता है। कैपिटलिज्म में <clears throat> जनरल पब्लिक को ये इफेक्ट कर रहे हैं, जिन जो लोग अमेरिका जाना चाहते हैं, यूके जाना चाहते हैं, सक्सेसफुल होना चाहते हैं, धर्म के लिए कुछ नहीं करना चाहते, एक रुपये उन्हें दस रुपये डोनेशन देने में मुश्किल होती है, पर वो अस्सी अस्सी हज़ार, नब्बे नब्बे हज़ार के फ़ोन्स खरीद के ला सकते हैं। ये सारा मानसिकता कैपिटलिज्म का इफेक्ट है। और ये इनके टूल्स प्रोमिनेंट क्या होते हैं? Hard work, hard hard work के प्रति अप्रिशिएशन, मनी के प्रति अप्रिशिएशन, एंटरटेनमेंट के प्रति लोगों का craze. Scientism educated youth mostly जो हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वहाँ पर बहुत एक्टिव रहते हैं, और कई कुछ जगह ज़्यादा कुछ जगह कम। और इसके यूजुअली टूल्स रहते हैं प्रोपेगेंडा और रैशनैलिटी। और क्रिश्चियनिटी <clears throat> भारत में ये लोग कन्वर्ट कर रहे हैं, सनातन धर्म के अगेंस्ट ले जाते हैं लोगों को, उतना ज़्यादा ये लोगों को ओपन माइंडेड नहीं रख पाते, पर ये इम्पैक्ट डालते हैं यूजुअली ट्राइबल्स विलेजर्स में। और टूल्स इनके यूजुअली रहते हैं हीलिंग वंडर के, पर वेस्ट में ये लोग atheism को प्रमोट करते हैं इम्प्रॉपरली अपने आप को रिप्रेजेंट करके। न्यू बुद्धिस्ट अटैक करते हैं यूजुअली हिंदू हिंदुज़्म के कुछ सेगमेंट्स पर, और इनके भी टूल्स यही रहते हैं। एक तो रेशनल ये वेस्टर्न साइंस को बहुत यूज़ करते हैं कि भाई लॉजिक्स दिखाओ, प्रूफ्स दिखाओ, एविडेंस दिखाओ। और दूसरा एक बहुत जो अनोखा इनका टूल बन रहा है कुछ समय से, वो है कि हम बुद्धिज़्म सबसे पुराना रिलीजन था और सनातन धर्म उसके बाद आया है, ब्राह्मणों ने कब्जा कर लिया उसके ऊपर, ऐसे कर करके कुछ एक्सप्लेनेशंस, कुछ बातें बनाते हैं। तो ये सारे हमारे समरी समरी थी। फिर नेक्स्ट हम देखें, अगर इनको काउंटर करने के बारे में अगर हम बहुत समरी के रूप में अगर हम चर्चा करें, और इंस्टाग्राम पर भी जो ऑडियंस है मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो यूट्यूब पर आ सकते हैं इस प्रेजेंटेशन से इंटरेक्ट मतलब उसको बेनिफिट करने के लिए। तो जो लिबरल्स रहते हैं उनका यूजुअली एजेंडा होता है कि आप ह्यूमैनिटी को इकट्ठा करो, आप इक्वालिटी दो। तो सबसे पहले अगर ये सचमुच में इतना ज़्यादा केयर करते हैं ह्यूमैनिटी की, इक्वालिटी की, इतने सारे आइडियल्स की, सबसे पहले इनसे पूछना चाहिए आप जो प्रपोज कर रहे हैं जनाब, सबसे पहले बताइए उसका कोई प्रैक्टिकल कोई मॉडल है आपके पास, किसी कंट्री में आपने अप्लाई किया हो और वहाँ पर सक्सेसफुल हुआ हो। तो यूजुअली इनकी एक साइकिल होती है, किसी पेज पे मैंने वो देखा था, बड़ा अच्छा से डिपिक्टेड था कि ये कम्युनिज्म स्टार्ट करते हैं, लोगों को मर्डर कर देते हैं, बहुत वायलेंस कॉज करते हैं, फिर जो इकोनॉमी होती है वो स्टारवेशन की तरफ जाती है, भुखमरी होने लगती है, लोग गरीब हो जाते हैं, चिल्लाने लगते हैं, मरने लगते हैं, और जब सब बर्बाद हो जाता है तो बोल देते हैं कि कम्युनिज्म सही तरीके से अप्लाई नहीं हो पाया। <laughs> इस तरीके से बोल देना। तो आज तक भी किसी भी इकोनॉमी को सस्टेनेबल नहीं बना पाए हैं इकोनॉमिक दृष्टि से, जो एक मेन कॉज था इनका, जिसकी वजह से ये कम्युनिज्म आया था। इस इस वजह से प्रोमिनेंटली अब इन्होंने ये अटेम्प्ट्स ही छोड़ दिए कैपिटलिज्म को क्रिटिसाइज़ करने के लिए। जो ज़्यादातर बड़े बड़े कम्युनिस्टिक इकोनॉमीज़ हैं वो अब कैपिटलिज्म के मॉडल को थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ करके अप्लाई कर देते हैं। बड़ी शर्म की बात है और बड़ी दुख की बात है कि एटलीस्ट कुछ अच्छा पॉजिटिव हो रहा था कि गलत चीज़ का आ, की रोक या फिर उसमें क्रिटिकल कमेंट्स आ रहे थे, वो भी रोक कर बस धर्म के ही अगेंस्ट हो जाते हैं ये दोनों। खैर, तो इनसे सबसे पहले हमें मॉडल्स मांगने चाहिए, क्या सक्सेसफुल मॉडल्स हैं आपके पास। दूसरा हमें बोलना चाहिए अगर आपको ह्यूमैनिटी की इतनी परवाह है तो क्या आप थोड़ी शिक्षा उस सिविलाइजेशन से नहीं ले सकते जो सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है इस पूरी वर्ल्ड में। इनफैक्ट सब अकेली ही ऐसी सिविलाइजेशन है जो बची हुई है अभी तक। सारी एंशिएंट सिविलाइजेशन में सिर्फ एक सिविलाइजेशन जो बची हुई है, ये सनातन सिविलाइजेशन है। इससे कुछ शिक्षा नहीं ले सकते आप। हो सकता है इसमें जो टेक्निक्स हैं, इसमें जो ऑर्गेनाइजेशन सिस्टम्स हैं, वो शायद इतनी सस्टेनेबिलिटी इंश्योर कर सकें कि हम जी सकें। इनफैक्ट जो हमारे सनातन धर्म में सारे आ, जो दृष्टिकोण है कि नेचर को व्यू करने का दृष्टिकोण, दूसरे लिविंग बीइंग से इंटरेक्ट करने का दृष्टिकोण, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग की फ़िलासफ़ी, वही इकलौती फ़िलासफ़ी है जिस जो ह्यूमैनिटी को एक सस्टेनेबिलिटी दे सकती है।
तो ये अपील हम कर सकते हैं कि रैदर दैन फोकस करें आप बस ऊंच नीच पर, कास्ट पर, <clears throat> आप थोड़ा इस तरफ भी देखिए, ध्यान दीजिए। अगर ओपन माइंडेड रहेगा व्यक्ति तो अप्रिशिएट करेगा, वरना तो फिर हमें डिस्कशन अवॉइड करना चाहिए। सेकंड, कैपिटलिज्म को लेकर हमें इनको काउंटर करना चाहिए इस तरीके से कि आप इसमें यूजुअली लोगों के क्या वो रहते हैं आर्ग्यूमेंट्स कि भाई पैसा कमाना है पहले, हम सेटल तो हो जाए पहले तभी तो Gita पढ़ेंगे, भूखे पेट भजन ना होए गोपाल, पैसा चाहिए हमें और थोड़े एंजॉयमेंट चाहिए। तो सबसे पहले ऐसे में हमें लोगों के डीपर सेंटिमेंट्स को टच करना चाहिए कि एक्चुअली पैसे के लिए इवन आपको अगर एफिशिएंट बनना है तो भी आपको Gita की ज़रूरत है, क्योंकि कितना भी पैसा पैसा कर रहे हो किसी भी इकोनॉमी में लोग, भारत में भी सब लोग पैसा ही पैसा कर रहे हैं, कोई भी हिंदू, मैं तो जानता हूँ ग्राउंड रियलिटी पे कितने भी नारे लगा रहा हो, आखिर में ज़्यादातर टाइम वो अपने पैसे कमाने, अपने जॉब को के पीछे भागने में ही करता है। ज़्यादातर टाइम, बहुत कम एफर्ट्स ही धर्म के प्रचार में, उसके कल्टीवेशन में लोग देते हैं। तो जो भी है, सबसे पहले उनसे पूछना चाहिए इवन जितना हम टाइम दे रहे हैं जॉब के पीछे या फिर अपने कैरियर को बिल्ड करने के लिए, उसमें कितना इफेक्टिव हम बन पा रहे हैं, कितना हमारा माइंड फोकस्ड है। अल्टीमेटली ये सारे लोग किन लोगों के पीछे जाते हैं? मोटिवेशनल स्पीकर्स के पीछे, क्योंकि माइंड जितना हम एंजॉय करते हैं, जितना जैसी एक कल्चर हो जाता है कैपिटलिज्म में, उतना माइंड और, और ज़्यादा इनएफेक्टिव हो जाता है, और ज़्यादा उसकी इच्छा नहीं करती हार्ड वर्क करने की। हार्ड वर्क रिक्वायर्ड है पर इच्छा और कम हो जा, होती जाती है समय के साथ साथ। तो ऐसे में लोग क्या करते हैं, उनको पैसा और ज़्यादा चाहिए, हार्ड वर्क करने की इच्छा नहीं है, करना पड़ेगा। तो वो लोग यूजुअली खूब सारे मोटिवेशनल वीडियोस देखते हैं कि इतना हार्ड वर्क करना चाहिए, हार्ड वर्क के लिए इंस्पिरेशन कहाँ से ढूंढे, तो वो फील करते हैं अपने आप को मोटिवेशनल मोटिवेशन से। तो ऐसे में यूजुअली आपको दिखेंगे बहुत सारी मोटिवेशनल बुक्स लोग पढ़ते हैं सक्सेसफुल बनने के लिए, पैसा कमाने के लिए, और मोटिवेशनल स्पीकर्स बहुत पॉपुलर होते हैं। तो एटलीस्ट उस दृष्टि से इन लोगों को आर्गूमेंट्स दे सकते हैं कि चाहे आपके पास समय ना हो, पर उस समय को अगर आप इन्वेस्ट करें Gita में तो आपको समय और मिलेगा, क्योंकि Gita आपको और इफेक्टिव बनने में हेल्प करेगी। तो इवन कोई व्यक्ति सिर्फ पैसा पैसा ही देख रहा है, इवन पैसे में उसको Gita हेल्प करेगी, क्योंकि मन का कंट्रोल तो रिक्वायर्ड है ही है कुछ अचीव करने के लिए। तो ऐसे व्यक्ति को फिर भी हम आर्ग्यूमेंट्स दे सकते हैं कि किसी न किसी लेवल पे उसको थीज्म को अडॉप्ट करना चाहिए, जीवन में Gita को अप्लाई करना चाहिए। और रही बात एंजॉयमेंट की, कि खूब ऐश करना है, वेस्टर्न सिविलाइजेशन का कल्चर आ ही जाता है वो कि पैसा मतलब फिर मौज भी वैसे ही करनी है, पार्टीज़ में जाना, नशा करना, वो सब व्यभिचार करना, ये सब चीज़ें आएंगी आएंगी ऐसे कल्चर में। ये दोनों एक साथ कंबाइन होकर वेस्टर्न कल्चर का प्रोडक्ट है, कैपिटलिज्म का प्रोडक्ट है। तो ऐसे में हमें उनके डीपर सेंटिमेंट्स को अपील देना चाहिए कि कैसे कितना खोखली एंजॉयमेंट है ये।
कितनी शारीरिक लेवल पे है ये, ऐसे पशुवत प्रैक्टिकली। और कितना खोखला लोग फील करते हैं ग्राउंड रियलिटी पे, क्यों डिप्रेशन बढ़ता जाता है इवन ऐसी जगहों पर जहाँ पर मॉनेटरी गेन्स काफ़ी हैं, वेल बीइंग मॉनेटरी टर्म्स में काफ़ी अच्छी है, फिर भी लोग डिप्रेशन के इतने केसेस क्यों फेस करते हैं? तो ये सब प्रश्न हम पूछ सकते हैं जो व्यक्ति उस माइंडसेट से अफेक्टेड हो। थर्ड <clears throat> थर्ड अगर हम चर्चा करते हैं साइंटिज्म की, तो इसमें हमारे पास बहुत सारे प्रूफ्स अवेलेबल हैं और हम अपने डिस्क्रिप्शन में भी अपडेट कर देंगे ऐसे लिंक्स जिनको आप खुद देख सकते हैं समझने के लिए कि कैसे बहुत सॉलिड आर्ग्यूमेंट्स अवेलेबल हैं। इनफैक्ट आप देखेंगे न्यू साइंटिस्ट ये का जर्नल है आई थिंक, और इसमें ये कोट आई थी साइंटिस्ट की कोट कि science contains many hard questions, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिनका कोई आंसर नहीं है साइंस के पास, पर सबसे बड़ी डिफिकल्ट प्रॉब्लम, हार्ड प्रॉब्लम जिसको बोलते हैं, जिसको कोई सॉल्व नहीं कर सकता, वो है कॉन्शियसनेस क्या है। तो कॉन्शियसनेस अपने आप में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं अवेलेबल है इसका। डेविड चामर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट विजनरी साइंस में, वो बोलते हैं हार्ड प्रॉब्लम ये है कि कैसे ब्रेन एक एक्सपीरियंस को राइज दे सकता है। ब्रेन में कैपेबिलिटी नहीं है इतनी, ऐसे कर करके बहुत सारे। तो ये क्वालिया के बेसिस पर किसी दिन हम इसको डिस्कस कर सकते हैं। वो एक्सप्लेनेशन है कि कैसे हमारा ब्रेन एक्चुअली कैपेबल नहीं है हमें एक्सपीरियंस देने के लिए। तो फ्रांसिस क्रिक ये इनफैक्ट वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने डीएनए में डीएनए के डिस्कवरी में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया था। और इन्होंने सोचा था अब पूरी सेंचुरी की सबसे बड़ी डिस्कवरी हो गई है कि लाइफ क्या है, अब नेक्स्ट लेवल की डिस्कवरी होगी कॉन्शियसनेस। फिर इन्होंने कॉन्शियसनेस पे वर्क करना शुरू किया था और इन्होंने ये बोला था कि अभी तक कोई भी एक्सप्लेनेशन अवेलेबल नहीं है कि कैसे जो एक्सपीरियंस हम करते हैं इस दुनिया का वो अराइज करता है अगर हम सिर्फ मैटर हैं। तो मटेरियलिस्टिक कोई भी एक्सप्लेनेशन अवेलेबल नहीं है इस डायरेक्शन में। और हम देखें कि आ, कई सारे ऐसे फिनोमेना हैं, ऐसे मेडिकल सिचुएशंस हैं जिनको हम मैटर के बेसिस पे तो एक्सप्लेन कर ही नहीं सकते। यह हाइड्रोसेफेलस है सिचुएशन जिसमें ब्रेन नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा भी फ्लूइड से ही भरा रहता है, फिर भी कई बार नॉर्मल व्यक्ति होते हैं, बातचीत कर रहे होते हैं, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। सेकेंड, ब्रेन डेथ में एक अवेयर प्रोजेक्ट था जिसमें देखा गया कि कई कुछ हज़ार, दो हज़ार पेशेंट्स को सर्वे किया गया क्लिनिकल डेथ में, और उसमें पाया गया कि ज़्यादातर लोगों ने कुछ ना कुछ ज़रूर एक्सपीरियंस किया। सिर्फ चार प्रतिशत लोग थे जो क्लिनिकल डेथ में कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं किए, बाकी सब लोगों ने कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस किया। तो कैसे? जब ब्रेन डेड है तो आप डेड हो, ख़त्म बात। तो ये एक बहुत बड़ा प्रूफ है। नेक्स्ट बहुत बड़ा प्रूफ है near death experiences, out of body experiences. तो बहुत सारे प्रूफ्स अवेलेबल हैं आज के टाइम में, उसके कुछ लिंक्स हम डाल देंगे। और एक बहुत सॉलिड फिनोमेना है Reincarnation का, उसके ऊपर आप कुछ बुक्स भी पढ़ सकते हैं, तो उस तरीके से हम इसको डिफेंड कर सकते हैं। क्रिश्चियनिटी अपने आप में वीक है Atheism को डिफेंड करने के लिए, इसलिए हमें सनातन धर्म के पर्सपेक्टिव से उसको डिफेंड करना चाहिए। और क्रिश्चियनिटी के जो डिफेक्ट्स हैं, स्पेशली कैसे वो कॉन्शियसनेस को एक्सेप्ट नहीं करते, तो हम बस उसको साइंटिफिकली जिस तरीके से हमने अभी देखा था उस तरीके से ले सकते हैं। न्यू बुद्धिस्ट के लिए स्पेशली हमें उनसे कभी भी डिस्कशन हो रहा हो तो एक्चुअली उनसे पूछना चाहिए कि आप सचमुच में बुद्धिस्ट हैं भी या नहीं हैं, आप कुछ फॉलो करते हैं बुद्धिज़्म का, कोई प्रिंसिपल फॉलो करते हैं जितने बुद्धा ने बताए थे? नहीं है तो आप बस बुद्धिज़्म की प्रैक्टिकली छौंक मार रहे हैं अपने एथिस्टिक propaganda को आगे बढ़ाने के लिए। और कई बार वो पॉलिटिकली इंस्पायर्ड propaganda रहता है, क्योंकि फंडिंग्स यूजुअली चाहिए होती हैं हर एक व्यक्ति को काम करने के लिए। तो ऐसी जगह में फंडिंग्स यूजुअली पॉलिटिक्स की कोई ना कोई पार्टी दे देती है, जो धर्म के अगेंस्ट बोल रहा है उसको फंड कर दो। तो सबके अपने अपने एजेंडा होते हैं। तो एक्चुअली में पूछना चाहिए, अगर आपका सचमुच में ऑब्जेक्टिव ये है कि लोग बुद्ध धर्म को एक्सेप्ट करें तो थोड़ा ज्ञान दीजिए बुद्ध धर्म के बारे में, सिर्फ जहर उगलने के बजाय कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें भी बताइए। और ऐसा तो होता नहीं, कोई भी चीज़ संसार में होती है उसके गुड एस्पेक्ट भी होते हैं, बैड एस्पेक्ट भी होते हैं। सिर्फ जहर उगलने से क्या फ़ायदा है आपका? और बहुत उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है सनातन धर्म, अगर आप सनातन धर्म को अपनी प्रॉब्लम मानते हो, उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है आज के समय में आपके सामने कि लोग बहुत ज़्यादा मेटरलिस्टिक हो गए हैं, बुद्ध धर्म से भी दूर जा रहे हैं। उस प्रॉब्लम को तो कभी आप एड्रेस नहीं करते। और अगर हिस्ट्री के बाद ऊपर बात आए तो खुद बुद्धिस्ट लिटरेचर्स में सनातन धर्म के रेफरेंसेस हैं, तो अगर सनातन धर्म इसके बाद आया तो वो कैसे हुआ, सनातन धर्म के बारे में रेफरेंस कैसे अवेलेबल है बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स में? तो बहुत सारे क्वेश्चंस हम इनसे कर सकते हैं। अभी हम आप सबके कुछ कमेंट्स लेते हैं और उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। How to convince an atheist, easy, just prove it. <laughs> Okay, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है यह। ओके, बहुत मनी सिर्फ मटेरियल प्लेजर को प्रमोट करता है। और एक्चुअली जिस तरीके से हम उसको सीख करते हैं मनी को, हिमांशु जो बोल रहे हैं कि मनी सिर्फ मटेरियल प्लेजर को प्रमोट करता है, इनफैक्ट कई बार वो मटेरियल प्लेजर भी नहीं दे पाता। <laughs> क्योंकि मटेरियल प्लेजर भी हम देखें सनातन धर्म में, धर्म अर्थ काम मोक्ष, तो धर्म से अर्थ और काम की पूर्ति होती है जब हम धार्मिक होते हैं। तो यूजुअली बहुत पशुवत जब हमारी एंजॉयमेंट हो जाती है, एक्चुअली मटेरियल प्लेजर भी नहीं मिल पा रहा होता।
मुझे सिर्फ वर्ड की स्टार्टिंग एंडिंग चाहिए था।
आम, दूसरे लोगों के रिलीजन देखने के लिए है, बट
और ए ए का?
ओके, आई थिंक कुछ और क्वेश्चंस और कमेंट्स,
कितने का था? साठ का था। देख लो साठ चालीस का लिखा है।
और कुछ क्वेश्चंस नहीं है। गोमूत्र को लेकर कुछ रिसर्च ऑलरेडी हो चुका है। ओके, बहुत अच्छा,
साठ का लिखा।
ठीक है। आई थिंक और कुछ कमेंट नहीं है। अनटचेबिलिटी कहाँ से स्टार्ट हुआ, ये आ, प्रश्न है आशा जी का। <clears throat> तो अनटचेबिलिटी के ऊपर कभी हम बहुत डिटेल में डिस्कशन कर सकते हैं कि कहाँ क्या इसकी बेसिस थी। कुछ स्कॉलरली वीडियो भी इसके ऊपर अवेलेबल हैं, डिस्कशंस भी अवेलेबल हैं। पर मेन बात यह है हमें समझने की, <clears throat> ये सनातन धर्म की किसी भी रेफरेंस में नहीं आता कि अनटचेबिलिटी ऑब्जर्व करनी चाहिए कास्ट से रिलेटेड या किसी ग्रुप ऑफ लोगों से रिलेटेड। अनटचेबिलिटी जो चीज़ है वो रेफ़र किया जाता था शुद्धि के रूप में, शुचि अशुचि स्थिति के रूप में कि पवित्र हैं हम या नहीं हैं। जैसे मान लीजिए अगर पूजा करनी है आपको, तब इस चीज़ को देखा जाता था कि किस चीज़ किस चीज़ को आप टच कर सकते हो, किस व्यक्ति को टच कर सकते हो। व्यक्ति अपने लड़के को नहीं छू सकता था अगर वो व्यक्ति शुद्ध नहीं है उस समय पर। पर शुद्धिकरण की प्रोसेसेस होती थी, उसके बाद वो टच कर सकता है, या फिर वो उस व्यक्ति को अभी उतनी शुद्धि की रिक्वायरमेंट नहीं है। मान लीजिए हम पूजा करने के लिए जा रहे हैं मंदिर में, अभी भी आप देखेंगे वृंदावन में कुछ पुजारियों को आप देखेंगे, वो जब पूजा कर रहे होते हैं, वो अगर आप कुछ दे भी रहे हैं भगवान को चढ़ाने के लिए, वो दूर से बोलेंगे नीचे रख दो, मैं छूऊँगा नहीं इसको, और कुछ ना कुछ करके फिर पानी वगैरह जल वगैरह छिड़क कर उस पर आचमन करके फिर उसको भगवान को समर्पित करते हैं। आप अभी भी देखेंगे, ये बहुत प्रैक्टिकल देखने को मिलेगा। तो वो शुद्धि की अवस्था रिक्वायर्ड है उस समय। वो अगर खुद के कपड़े भी टच कर लेंगे पुराने सुबह जिसमें सोए थे, उसको भी टच नहीं कर सकते, वरना उनको दोबारा स्नान करना पड़ेगा। ये शुद्धि की अवस्था डिस्क्राइब्ड है सारे शास्त्रों में। तो अनटचेबिलिटी कब अराइज हुई? जब ये एक आ, क्या बोल सकते हैं, एक रिचुअल बन गया। इसकी साइंस जब लोगों ने नहीं समझी, और मेनली ये इंस्पायर था ब्रिटिश टाइम के भेदभाव से। ब्रिटिशर्स ने खुद बहुत इंस्पायर किया था ऐसी चीज़ों को <clears throat> डिवाइड एंड रूल के लिए, और उस टाइम से ही इसने कास्ट डिस्क्रिमिनेशन का रूप ले लिया था। इसकी पूरी हिस्ट्री भी आप पढ़ना चाहें, ये अवेलेबल है। ठीक है, ये आकाश पूछ रहे हैं, I am at that stage where I know taking the name of Lord is good, but somehow I can't do, I don't do it. Why is it so? Second, I am very much confused about Sanatan Dharma. Someone says something, others say something. इसीलिए सबसे पहला क्वेश्चन आकाश का है कि मैं भगवान के नाम लेना चाहता हूँ पर मैं लेता नहीं हूँ समहाउ। तो इसलिए मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आ, इसके लिए एक बहुत प्रैक्टिकल तरीका है जो आप शुरू करना चाहें वो आप क्या कर सकते हैं। डेली थोड़ी देर लीजिए, आप ये सोच रहे होंगे कि लेट से दस मिनट में स्टार्ट करूँगा तो दस मिनट स्टार्ट नहीं हो पा रहा है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आप डेली एक मिनट करने का प्रयास कीजिए। बस बैठ जाइए उस पोजीशन में और जितना कम से कम आप कर सकें, एक नाम ले सकते हैं तो एक नाम, राम नाम ले लीजिए बस एक बार, वही बहुत है। आप देखेंगे उस कंसिस्टेंसी से आप over a period of time और बढ़ा पाएंगे भगवान के नाम लेने का अपना जो सेकंड आपका प्रश्न था, I am very confuse about Sanatan Dharma, इसीलिए आप क्या कर सकते हैं आकाश, आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें हम बहुत डिटेल में, बहुत लेंथ में डिस्कशंस करते हैं कि क्या बेसिस होना चाहिए सनातन धर्म को समझने का। ऑफकोर्स सनातन धर्म को समझने का बेसिस हमारे शास्त्र ही हैं और उसी बेसिस पर उन्हें समझना चाहिए। इसीलिए लोगों की ओपिनियंस आपको कंफ्यूज कर दे रही है क्योंकि लोगों की ओपिनियंस में आपको उनकी ओपिनियंस दिख रही हैं। आप शास्त्र पढ़ेंगे तो शास्त्रों की ओपिनियन एक टुक रहती है, दो टुक रहती, मतलब कोई ऐसा कन्फ्यूजन नहीं रहता। तो जब शास्त्रों के बेसिस पर एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा तो उसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। और ये प्रश्न है हिमांशु का, <clears throat> Ravan लीला मूवी ट्रेलर का क्या कहना चाहोगे? अभी एक्चुअली हम स्टडी कर रहे हैं उसको, पता नहीं उसका, मुझे तो बड़ा कंफ्यूजिंग ट्रेलर लगा उसका, पता नहीं क्या कहना क्या चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, सब चीज़ें बहुत सारी मिक्स हैं उसमें। एनीवेज, अब कास्ट के रूप में है अनटचेबिलिटी, अनफॉर्चुनेटली कुछ जगह पर है, पर उससे ज़्यादा अनफॉर्चुनेट क्या है, इसको बहुत बड़े लेवल पर प्रोजेक्ट किया जाता है एजेंडा के रूप में, प्रोपागेंडा के रूप में। ग्राउंड रियलिटी पे उतना एग्जिस्ट नहीं करता जितना इसको प्रोपागेट किया जाता है क्रिटिसाइज़ करने के लिए सनातन धर्म को। दुखद है ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, उससे भी ज़्यादा दुखद है इसको बहुत बड़ा चढ़ा के पोर्ट्रे किया जाता है। उससे भी ज़्यादा दुखद है जो जनरल हिंदू होता है वो सोचता है ये प्रॉब्लम है हिंदुज़्म की, तो हिंदुज़्म को छोड़ दो, रेदर देन इस चीज़ पे वर्क करने से, इस चीज़ को ठीक करने से। <clears throat> Okay okay, बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं। तो आ, जो स्त्रियों को का एक अवस्था होती है उसके बारे में प्रश्न है कि उस समय पर हमें मंदिर एट्सेट्रा चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। हाँ, उस समय पर अवॉइड करने के बारे में शास्त्रों में दिया गया है। और अभिषेक पूछ रहे हैं <clears throat> okay, बहुत प्रॉब्लम होती है। आशा पूछ रहे हैं, आजकल किसी को बोल बोलो सब बोलते हैं, सब ब्राह्मण के हैं करके बोलते हैं, इनको क्या? हम्म, वेद पुराण पढ़ाने को बोलो सब बोलते हैं ये सब <clears throat> ब्राह्मण के हैं करके बोलते हैं, इनको क्या बोल सकते हैं? मेन चीज़ हमें आ, ये देखते हुए भी मुझे बड़ा आ, खेद पहुंच रहा है कि एक्चुअली ये प्रोपागेंडा बहुत भावी रूप ले रहा है, भव्य रूप ले रहा है कि किस तरीके से लोग ये बोलने लगे हैं शास्त्रों सिर्फ ब्राह्मणों के लिए। सारे शास्त्रों में आप देखें ये बताया गया है स्पेशली कुछ शास्त्रों तो शास्त्र तो लिखे ही गए थे इस दृष्टि से, जो ऋषि मुनियों ने उस ज्ञान को दिया था वो इसी वजह से दिया था कि जो ब्राह्मणों के अलावा लोग हैं उन लोगों के लिए, स्त्री शूद्र द्विज बंधु नाम त्रयीन श्रुति गोचरा, उनके लिए आ, वे उनके लिए पुराण, इतिहास, महाभारत, कई सारे शास्त्रों एक्सक्लूसिवली उनके लिए ही दिए गए थे। उनको एक्सेस दी गई थी उनको पढ़ने के लिए, उनकी स्टोरीज़ की। बड़ा बुरा कल्चर है। तो जब भगवान सबके लिए हैं तो धर्म कैसे सिर्फ कुछ लोगों के लिए हो सकता है? तो बड़ा दुखद है।
मोबाइल दे देना, मैं इधर बैठा हूँ। ये कपड़े सूख गए हैं क्या?
ओके, गुण कर्म विभागशा और caste in our society, these two contradict in our society, how to make balance between two. इसके बारे में हम बहुत डिटेल वीडियो निकालेंगे, क्यों क्योंकि ये इतना सिंपल नहीं है समझना। शास्त्रों की दृष्टि में भी अगर आप देखें, कुछ स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ये बोलती हैं कास्ट सिस्टम बाय बर्थ होता है, लेकिन वो एक्चुअली ऐसा है नहीं शास्त्रों की मत, और इसको शास्त्रों के बेसिस पर ही हम चर्चा कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने पूरी एक वीडियो सीरीज़ शूट की हुई है जो इन टाइम एडिट हो जाएगी। और बस मैं लास्ट में अभी कंक्लूड करते हुए आप में से जितने भी लोग अवेलेबल हैं उन सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ आप इस चीज़ को एक रूटीन की तरह मत लीजिए। जब हम बोलते हैं आप हमें सपोर्ट करें, we need your support, please आप हमारा डिस्क्रिप्शन में आप हमारा नंबर फाइंड करेंगे, हमारे बाकी सारे वीडियोस में भी रहता है। प्लीज़ कुछ आप अपना सपोर्ट ऑफर ज़रूर करें इन सब वीडियोस को प्रोड्यूस करने में, अपने आप को सस्टेनेबली एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए। It requires a huge level of support from you all, और जो लोग बेनिफिट कर रहे हैं वो लोग इसको अप्रिशिएट कर सकते हैं कि बाकी लोगों को भी ये मिले। तो इसी के साथ हम यहाँ पर कंक्लूड करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। <clears throat>